चलिए, तो हर संडे की तरह इस संडे भी हम अपना sectoral outlook and level summary की वीडियो डिस्कस करेंगे, प्लस इंपॉर्टेंट न्यूज़ फ्लोज वगैरह जो चल रहे हैं उनका डिस्कशन भी कर लेंगे। तो आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ फ्लोज में फर्स्ट न्यूज़ रहेगा वो जो बिलो टू थाउजेंड ट्रांजेक्शन के नीचे पे जो जीएसटी वगैरह की बात चल रही है, तो वो सब मैं डिस्कस कर लूँगा, उसका कुछ इंपैक्ट हो सकता है क्या। देन एक डिस्कशन ये चल रहा है, वही एफएनओ का न्यूज़ फिर से आना चालू हो गया कि सेबी बस अप्लाई करने वाला है, अप्लाई करने वाला है, अप्लाई करने वाला है। ये बस <laughs> क्यों हो रहा है ये भी डिस्कस कर लेंगे। थर्ड चीज़ ये रहेगा कि ग्लोबल मार्केट जो डाउन होके बंद हुए हैं तो उसका क्या पॉसिबल इंपैक्ट हो सकता है मंडे को। फोर्थ ये रहेगा कि इतनी सारी जो नेगेटिव न्यूज़ चल रही है, प्लस पता नहीं कल कहाँ से रूमर्स उठा कि नायडू जी सपोर्ट वापस ले रहे हैं एंड ऑल दैट, तो ये सब चीज़ों का क्या इंपैक्ट हो सकता है ओवरऑल हम समझने की कोशिश करेंगे एंड ये देख लेंगे कि किस तरीके से मार्केट को अप्रोच कर सकते हैं हम कमिंग वीक में। प्लस फ्राइडे को मैंने एक टॉपिक समझाया था आप लोगों को, जिसमें मैंने ये समझाया था कि स्टैंड अलोन और कंसोलिडेटेड के कारण आपको निफ्टी का पी पहले के मुकाबले बहुत लो दिखता है, कि पहले तो तीस तीस पैंतीस पैंतीस पी तक मार्केट चला जाता था, तो अभी कौन सा बाईस तेईस में महंगा है। तो मैं वही एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से स्टैंड अलोन से जब कंसोलिडेटेड में आया तो बहुत बड़ा डिफरेंस ऐसे ही क्रिएट हो गया। तो हम ऑलरेडी अभी अपने पीक वैल्यूएशन पे चल रहे हैं, हम कोई सस्ते वैल्यूएशन पे नहीं चल रहे हैं। काफ़ी लोगों को लगा हिस्टोरिकल पी तो इतना ज़्यादा रहा है तो अब आप क्यों बोल रहे हो कि हम और एक्सपैंड नहीं कर सकते हैं। इसलिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि हिस्टोरिकली कैलकुलेशन का तरीका अलग था, अभी पूरा अलग है। आप एप्पल टू एप्पल कंपेयर करने के बजाय एप्पल टू ऑरेंज कंपेयर कर रहे हैं, तो एप्पल स्वीट लगेगा एंड ऑरेंज डिपेंडिंग ऑन कौन सा वैरायटी का है वो उसका टेस्ट उस तरह से देगा। तो इसीलिए थोड़ा सा समझ के रखना जरूरी है। तो चलिए पहले लर्निंग की चीज कर लेते हैं, फिर न्यूज़ पे आएंगे, फिर सेक्टरल आउटलुक का डिस्कशन करेंगे, फिर लेवल समरी डिस्कस करेंगे। एंड ये सब करते हुए हो सकता है आपका बीस पच्चीस मिनट चला जाए अच्छा खासा। जिनको चार्ट एनालिसिस देखनी है वो प्लीज फ्राइडे की वीडियो देखें। इस वीडियो में हम generic discussions and knowledge point of view से जो Knowledge रहता है वो शेयर करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए मैं एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। एक सेकेंड रुकिए, स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। ओके हाँ, तो चलिए अभी मैं आपको ना लेके चलता हूँ एक वेबसाइट पे। काफ़ी लोग अलग अलग वेबसाइट यूज़ करते हैं, मैं ट्रेड ब्रेन्स पोर्टल यूज़ करता हूँ बिकॉज सब लोग जानते हैं इससे मेरा पर्सनल कनेक्शन है। तो अब जैसे ये है कोल इंडिया का स्टॉक, ठीक है, हमने कंसोलिडेटेड ऑन करके रखा है। अब मैं अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स पे जाऊं तो इसका आपको रेवेन्यू दिखेगा बत्तीस हजार पाँच सौ करोड़, आठ हजार आठ सौ करोड़ का प्रॉफिट। अगर जून 24 लेटेस्ट क्वार्टर का देखिए तो थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू, इलेवन थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट, ये कंसोलिडेटेड हुआ। अब जैसे ही स्टैंड अलोन में जाएंगे आप फिगर्स चेंज होते हुए देखिए। स्टैंड अलोन हमने किया, अब आप देखिए कि फिगर्स किस तरीके से चेंज होते हैं।
Revenue 48 crore, profit 87 crore, revenue 56 crore, profit 3300 crore, revenue 35 crore, profit 9300 crore, इस तरीके से चला आया। ये क्यों हो रहा है ऐसा? ये एक स्टॉक हुआ, ठीक है। कोल इंडिया में क्यों हो रहा है? क्योंकि कोल इंडिया का मेजर बिजनेस उसकी सब्सिडरी के थ्रू है, उसकी आठ नौ सब्सिडरी है और उसका अकाउंटिंग कंबाइन होता है एक संग, बाकी हर टाइम उसका यही रहता है। तो उनका देखिए आप रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी में कितना डिफरेंस है। इसी तरह अगर हम रिलायंस का देखें, ठीक है, दो तीन एग्जाम स्टॉक से एग्जांपल समझा देता हूँ। ये कंसोलिडेटेड दिख रहा है आपको, अगर कंसोलिडेटेड में आप जाएं और इसके आप क्वार्टर रिजल्ट्स में जाएं तो क्वार्टर रिजल्ट्स में आपको क्या दिखेगा, two lakh fifty seven thousand crore का revenue and profitability seventeen thousand crore का। बट जैसे ही आप स्टैंड अलोन में जाते हैं, जैसे ही आप स्टैंड अलोन में गए आपको क्या दिख रहा है, one lakh forty thousand crore का रेवेन्यू, seven thousand six hundred crore का प्रॉफिट, मतलब स्टैंड अलोन में प्रॉफिट कितना कम है, राइट। अब पी रेशियो क्या होता है, प्राइस डिवाइडेड बाय अर्निंग। तो स्टॉक का प्राइस पहले भी वही था, अभी भी वही है, क्योंकि स्टॉक्स का वैल्यूएशन कंसोलिडेटेड लेवल पे हमेशा से होता था। पी रेशियो हमारे यहाँ पहले जो निफ्टी का पी जो डिस्क्लोज करता था एनएससी, वो करता था स्टैंड अलोन के बेसिस पे। तो जब स्टैंड अलोन के बेसिस पे वो डिस्क्लोज करता था ना, तो उस पर क्या होता था कि स्टैंड अलोन के बेसिस पे डिस्क्लोज करने पे वो स्टैंड अलोन का प्रॉफिट लेता था। तो प्राइस डिवाइडेड बाय अर्निंग्स में वो स्टैंड अलोन का अर्निंग ले रहा है, और स्टैंड अलोन की अर्निंग अगर कम है तो by default price divided by earning में आपको प्राइस हमेशा ज्यादा, न्यूमरेटर चूंकि बड़ा है तो पी रेशियो आपको हमेशा ज्यादा दिखाई देगा। अब वही जो जैसे रिलायंस का एग्जांपल था, सेवन थाउजेंड करोड़ की अर्निंग, कंसोलिडेटेड में सेवनटीन थाउजेंड करोड़ की अर्निंग है, सेम प्राइस को, सेम थ्री थाउजेंड रुपीज को आप सेवन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे एंड सेवनटीन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो डबल का डिफरेंस आता है। तो जो अभी आपको ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर एनएससी का निफ्टी का पी दिख रहा है वो एक्चुअली फोर्टी प्लस है। हम इतने एक्सपेंसिव पी पे चल रहे हैं अगर आप पुराने टाइम से कंपेयर करेंगे तो। ये जो पूरा कैलकुलेशन का मेथोलॉजी एनएससी ने चेंज किया ना, उसके बाद इन्वेस्टर्स को कन्विंस करना कि भाई आप हाई वैल्यूएशन खरीद रहे हो मुश्किल हो गया। लोग समझ ही नहीं पा रहे हैं कि क्या चीज है। जैसे हम लोग कोशिश कर रहे हैं समझाने का, जो जो समझाने की कोशिश करता है उसको लोग बेवकूफ कह देते हैं। अभी कुछ दिन पहले बसंत जी ने भी बोला कि पी एक्सपेंशन कुछ ज्यादा ही हो चुका है, तो लेकिन लोग को समझ में नहीं आया, ठीक है। क्यों? क्योंकि ठीक है वो सीनियर आदमी है, मतलब वो कितना नीचे लेवल तक गिर के आपको समझाएंगे, राइट। मैं कोशिश भी करता हूँ कि नीचे लेवल तक जा जाके समझाऊं तो आपको समझना नहीं है, तो कोई बात नहीं, हम कम कोशिश कर सकते हैं समझाने का। प्योर मैथमेटिक्स है, सिंपल। और ये एक स्टॉक नहीं है, ऐसे हजारों स्टॉक्स हैं। एंड पूरे निफ्टी में तो पचास स्टॉक्स हैं। टाटा डीवीआर जब तक है तब तक तो फिफ्टी वन स्टॉक्स है निफ्टी में। आप डिवाइड करके देखो, आपको खुद डिफरेंस समझ में आएगा कि स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड में तो ऑलमोस्ट डबल डबल का प्रॉफिट डिफरेंस है। तो प्राइस डिवाइडेड बाय अर्निंग्स आप सीधा हाफ से करोगे तो पी तो ज्यादा दिखेगा ही। तो पहले पी ज्यादा दिखता था, अब पी कम दिखता है, तो लगता है कि पी सस्ता हो गया है, जबकि पी एक्चुअली अभी ऑलरेडी उसका जो भी चल रहा है ना उसको 1.5 से 1.4 से मल्टीप्लाई कर लीजिए बेयर मिनिमम। तो अगर 25 का पी अभी दिख रहा है ना तो वो एक्चुअली 37 38 पी है, जो कि हाई वैल्यूएशन पे ही आता है।
तो ये एक प्रॉब्लम है। और ये किया क्यों गया था? क्योंकि कोविड के समय जब मार्केट क्रैश किया था तो मार्केट को सस्टेनेबल दिखाने के लिए कि भाई हम बहुत एक्सपेंसिव नहीं हो गए हैं, क्योंकि पीई रेशियो अगर सेम रहता है तो इस कंपनी से ऐसा प्रॉफिट थी नहीं, तो उसको दिखाने के लिए उन्होंने कंसोलिडेटेड पे कर दिया कि चलो ठीक है कंसोलिडेटेड में थोड़ा नंबर बड़ा दिखेगा तो वो। अब उसके कारण क्या हुआ कि पूरा डेटा डिस्टॉर्ट हो गया, तो हिस्टोरिकल रेफरेंस जो आप कंपेयर करते थे एक्स से वाई को, अब वो चेंज हो चुका है। तो आपको कंपेयर अगर करना भी है तो प्रीवियस दो साल का करिए, ढाई साल का करिए, उससे ज्यादा पीछे मत जाइए, कोई फायदा नहीं है। तो ये डिफरेंस आ चुका है। अब वही बात है कि समझना है नहीं समझना है तो वो आपके ऊपर है, बट मेरा काम है समझाना। बहुत लोगों को समझ में आता है, बहुत लोगों को नहीं आता है। जिनको नहीं आता है उनका कुछ कर नहीं सकते, तो वो अपना अलग रोना रोते रहेंगे। बट जो जो मार्केट में सीरियस हैं, जिनको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बन के रहना है, जिनको वैल्यू इन्वेस्टिंग का कंसेप्ट समझना है, और जिनका ये गोल नहीं है कि आज कैसे दस हज़ार का पंद्रह हज़ार बने, जिनका ये गोल है कि आज कैसे दस हज़ार रुपया जो इन्वेस्ट हमने किया है बीस साल बाद जब मैं रिटायर हो रहा हूँ तो वो वन लाख रुपीज दिखाई दे, उनके लिए ये सब वीडियोज बनती हैं। जिनको दस का पंद्रह हज़ार कल करके खुश होकर पंद्रह हज़ार का परसों जीरो कर देना है, उनके लिए ये सब वीडियोज नहीं होती हैं। क्यों? क्योंकि उनको सीखना ही नहीं। किसी पढ़े लिखे आदमी से जब डिस्कस करोगे तो पढ़े लिखे पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करना होगा, ये हवाबाजी से डिस्कस करके नहीं चलेगा। बट ठीक है, कोई उपाय नहीं है। आते हैं कि क्या रहेगा अपना डिस्कशन। पहले न्यूज़ वगैरह पे आते हैं। देखिए ये जो न्यूज़ चल रहा है ना कि टू थाउजेंड रुपीज़ के ट्रांजेक्शन पे पेमेंट गेटवे पे जीएसटी चार्जेस लगेगा, तो मैं आपको सिंप्लीफाई कर देता हूँ। देखिए यूपीआई टू यूपीआई ट्रांजेक्शन में कोई चार्जेस है नहीं। अब क्या है, जैसे मर्चेंट पे आप जब करते थे ना तो एक डेढ़ परसेंट चार्जेस लगता था, ठीक है, तो मर्चेंट ट्रांजेक्शन लगते थे, उसमें जीएसटी इसलिए नहीं लगाया गया था कि अठारह परसेंट जीएसटी लगेगा तो मर्चेंट जो छोटे मर्चेंट्स होते हैं ना उनका इनकम खत्म हो जाएगा, क्योंकि उन्हीं के पास तो लेस देन टू थाउजेंड वाला सेलिंग है, बड़े मर्चेंट्स के पास तो है नहीं। तो दो, इससे दो चीज हो रही है, या तो आप यूपीआई को प्रमोट करो या फिर कार्ड वाले को आप बंद कर दो, वो वाला हिसाब हो रहा है। अब प्रॉब्लम कहाँ पे है कि छोटे मर्चेंट्स को तो इंडिया में खत्म करने का ही पूरा प्लान चल रहा है। ये इवेंचुअली प्लान है कि छोटे मर्चेंट्स को खत्म कर देना है, क्योंकि अब क्या होगा आप, अच्छा उसमें भी क्या है कि अगर वो बोलेगा कस्टमर को कि हम एक्स्ट्रा लेंगे तो कस्टमर देगा क्या एक्स्ट्रा? तो पेमेंट गेटवे वाला भी नहीं मानेगा, कस्टमर भी नहीं मानेगा, तो भरना तो मर्चेंट को ही पड़ेगा। तो मर्चेंट बेचारा कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग में देगा कहाँ से पैसा, उसको तो वही डेढ़ रुपया एक रुपया आधा पैसा मिलना है, तो वहां पे उसका बेचारे का लॉस होगा। अब वो जो भी लॉस होने वाला है, चलिए ठीक है एक परसेंट पे अठारह पैसा, मतलब समझ लीजिए, मतलब क्या है, मतलब एक हजार रुपये का शॉपिंग में एक रुपया अस्सी पैसा पकड़ लीजिए आप, एक रुपया अस्सी पैसा भी नहीं, हाँ हजार रुपये के शॉपिंग पे एक रुपया अस्सी पैसा पकड़ लीजिए आप कि इतना के आसपास, या दो रुपया पकड़ लीजिए एक हजार के शॉपिंग में, उसका दो रुपया मार्जिन कम हो जाएगा। सुन के कम लगता है बट महीने में ऐसा दो सौ ऑर्डर्स हैं तो चार सौ रुपये कम होता है। अब बेचारे गरीब आदमी के अर्निंग से ही जाना है। और प्लस आपके और मेरे से तो कितना ट्रांजेक्शन गवर्नमेंट कमाएगा, मतलब मिडिल क्लास को लिटरली चूज के खत्म कर देने का इन लोगों का प्लान हो गया। अब ये किया क्यों जाता है? किया इसलिए जाता है ताकि <coughs> जीएसटी कलेक्शन बढ़े।
जीएसटी कलेक्शन बढ़े तो ए वन और ए टू खुश रहे, एन वन और एन टू खुश रहे। ए वन ए टू क्या है, एन वन एन टू क्या है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। तो ये चीज हो गया, फर्स्ट न्यूज ये है। सेकंड न्यूज जो चल रहा है अगेन वही सेबी का कि F N O rules, F N O rules, F N O rules का। देखिए मैंने पहले भी समझाया था, अभी फिर से समझाऊंगा, घबराने की जरूरत नहीं है। सेबी के हाथ में जो मैक्सिमम है वो है लॉट साइज का बढ़ा देना, ठीक है। पहले 50 में निफ्टी आप ट्रेड करते थे क्वांटिटी में, एक समय पे बैंक निफ्टी भी आप 25 का क्वांटिटी ट्रेड करते थे, उसके पहले बैंक निफ्टी 40 था, पहले उसके पहले 50 था, निफ्टी एक समय पे 75 था, फिर निफ्टी 40 से स्टार्ट हुआ था, मिड कैप निफ्टी 75 से स्टार्ट हुआ था। तो क्वांटिटी का पहले भी बड़ा क्वांटिटी आपने हैंडल किया है। प्लस एक चीज और, मान लो आप ऑप्शन बायर हो तो क्या 25 क्वांटिटी निफ्टी बाई करते हो? जो सीखते हैं, सीखने वाले स्टेज में लोग बाई करते हैं एक लॉट, सो दैट वो मार्केट को सीखें। बट एक बार सब सीखने वाला स्टेज पार हो जाता है, बायर हो या सेलर, वो एक लॉट पे नहीं करता है ट्रेड। करंटली आप अभी भी 4 लॉट पे ट्रेड करते होगे निफ्टी में, अगर बाइंग करते हो तो, तो आप 100 क्वांटिटी बाई कर रहे हो, और अगर मान लो आगे चल के वो 100 ही मिनिमम क्वांटिटी हो जाता है तो क्या हो गया, आपको क्या फर्क पड़ गया? मतलब निफ्टी का अगर कॉन्ट्रैक्ट साइज यहाँ से फोर एक्स भी कर दिया जाए तो 25 के बदले आपको 100 क्वांटिटी बाई करनी पड़ेगी। 25 तो आप ऐसे ही बाई नहीं करते हो, आप तो बाई 100 के नीचे करते नहीं हो। दिक्कत आएगा जो सिंगल लॉट में ऑप्शन सेलिंग करते हैं उनको। काफी ऐसे ट्रेडर्स को मैं जानता हूं जिनको समझ में आ गया कि ऑप्शन सेलिंग में ज्यादा पैसा है, तो वो एक लॉट दो लॉट में ऑप्शन सेलिंग करते हैं, उनको दिक्कत आएगी। उनके लिए थोड़ा सा ये चैलेंजिंग होगा कि भाई इतने कम मार्जिन में हम सेलिंग कैसे करें, ये एक थोड़ा सा दिक्कत आएगा उनके लिए, बट ठीक है, कोई बात नहीं, होता है ऐसा। लेकिन हाँ, बट जो सेलिंग भी जो लोग 3 लॉट 4 लॉट पे करते हैं उनको हार्डली कोई डिफरेंस आने वाला है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मत रहिए, आरओआई पॉइंट ऑफ व्यू से डिक्लाइन हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि अगर वीकली एक्सपायरीज कम हुई तो। बट जितना इनको पैसा का भूख लग गया है ना, ये खाली दिखा रहे हैं कि इनको कोई एक्शन लेना है ताकि हम trading कम कर सके, trading कम कर सके, बट ये करना चाहते नहीं है। क्यों? रीजन बताता हूं आपको। आप एक्सपायरी बढ़ा रहे हो, दिन पर दिन एक नई एक्सपायरी अप्रूव कर रहे हो। अभी आपने 2 बीएसई को देके रखी है, 5 एक्सपायरीज आपने निफ्टी को देख रहे हैं। यस, निफ्टी नेक्स्ट 50 की भी एक्सपायरी होती है और वो फ्राइडे को मंथ एंड पे होती है, वीकली नहीं है उसमें अभी। लेकिन आपने तो 4 वीकली एक्सपायरीज और एक मंथली एक्सपायरी, मतलब टोटल 5 एक्सपायरीज आपने एनएसई को देके रखी है, 3 एक्सपायरी आपने सेंसेक्स में देके रखी है, मतलब सेंसेक्स बैंकेक्स और एक सेंसेक्स का भी सेंसेक्स 50 है, तो आपने 3 एक्सपायरी उसको भी देके रखी है, तो 8-9 एक्सपायरीज तो आपने ही देके रखी है। उनको तो आपको कम करना है नहीं, क्योंकि वहां कम करेंगे तो पैसा कम हो जाएगा ना। ये जो इतना ऐश का जिंदगी आप लोग का चल रहा है वो रिड्यूस हो जाएगा ना।
तो वो तो आपको कम करना नहीं है, खाली बस दिखाना है कि हम नहीं चाहते हैं कि स्मॉल ट्रेडर्स मार्केट में आए तो हम लॉट साइज बढ़ा देंगे कि लो पचास लाख का कॉन्ट्रैक्ट कर दिया। तो एक चीज मैं बता दूं आपको, कमोडिटी में गोल्ड का कॉन्ट्रैक्ट पचास लाख का ही होता है, अभी तो सत्तर लाख का कॉन्ट्रैक्ट है, वहां भी trading. और इंडियन मार्केट में निफ्टी बैंक निफ्टी में आप कॉन्ट्रैक्ट साइज को पच्चीस से दो सौ भी कर देंगे तो भी ट्रेडर्स ट्रेड करेंगे, ठीक है। डिफरेंस बस ये रहेगा कि पहले क्या सौ क्वांटिटी कोई ट्रेड करता था तो उसको वो दो पार्ट में पचास क्वांटिटी एक प्राइस पे, पचास क्वांटिटी एक प्राइस पे एग्जिट कर लेता था। अब वो पूरा सौ को एक एक प्राइस पे एग्जिट करेगा, यही डिफरेंस आएगा बस। बट क्वांटिटी बढ़ाने से एक चीज अच्छा है, ब्रोकरेज कॉस्ट कम लगेगा, overall effective brokerage cost reduce हो जाएगा मार्केट से, इसीलिए आप चाहते नहीं है वो करना। और एक्सपायरीज कम नहीं करना चाहते हैं क्योंकि नंबर ऑफ ट्रेड्स कम हो जाएंगे, नंबर ऑफ ट्रेड्स कम हो जाएंगे तो ब्रोकर्स की इनकम कम हो जाएगी। ब्रोकर्स का इनकम कम मत सेट करने के लिए आपने क्या किया, रेफरल इनकम वाला सिस्टम बंद कर दिया कि ब्रोकर्स ने बोला होगा कि सर देखो हमारा तो इनकम बंद हो जाएगा, तो आपने क्या किया, सीधा रेफरल इनकम का सिस्टम ही उड़ा दिया। तो बोला क्या कि देखो क्लाइंट इतने तो आ चुके हैं, trading कर रहे हैं वो लोग, अब तक तुम क्या रेफरल शेयर कर रहे थे इन्फ्लुएंसर्स के संग। बाई गॉड्स ग्रेस मैं किसी का रेफरल इनकम से नहीं करता था, मेरा सीधा रहता था भाई मैं तुम्हारे को प्रमोट करूंगा, मेरे को एक वीडियो का पैसा दे दो, तो वो पैसा दे देते थे, मैं खुश रहता था, मेरे को रेफरल इनकम से इंटरेस्ट नहीं था। तो ये हुआ। अब क्या हो गया कि वो पैसे बच गए उनके रेफरल इनकम वाले, क्योंकि जो ट्रेडर सस्टेन कर चुके हैं वो ट्रेड कर रहे हैं, वो रेफरल इनकम ब्रोकर को नहीं ब्रोकर को अब देना नहीं है इन्फ्लुएंसर्स को, तो वहां बच गया। तो ब्रोकर को आपने वैसे बचा लिया, अपना तो आप टर्नओवर कम करने वाले हो नहीं, टर्नओवर चार्जेस तो उतने ही लगेंगे, टर्नओवर तो क्वांटिटी के ऊपर लगता है, वो चार्जेस बच गया, सेबी चार्जेस बच गया, ब्रोकरेज जो कम हुआ वो आपने रेफरल शेयरिंग में बचा दिया ब्रोकर का, लग गया ले देके पूरा सिस्टम में नॉर्मल लोगों का कि भाई ठीक है करो, अब बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड करो। और जो लोग सोचते थे ऑप्शन सेलिंग में जाने का उनको दिक्कत हो गई। तो इवेंचुअली और कुछ हुआ नहीं, बस खाली बस हवाबाजी है, एक्चुअल इफेक्ट उसका हार्डली कुछ आने वाला है। इनफैक्ट ये लोग इतना बोल रहे थे एफएनओ कर्व करेंगे, एफएनओ कर्व करेंगे, एफएनओ कर्व करेंगे, जो नया एफएनओ का रूल लेके आए हैं स्टॉक्स के ऊपर, उससे और सौ स्टॉक्स ऐड होने वाले हैं एफएनओ trading में। बात क्या थी कि एफएनओ को कम करेंगे राइट, और सौ स्टॉक्स बढ़ जाएंगे trading के लिए। अभी तक डेढ़ सौ स्टॉक्स का पूल है, वो ढाई सौ या दो सौ तीस स्टॉक्स का पूल होने वाला है। तो वो <laughs> आपको लगता है ऐसा कि आपके अच्छे के लिए किया जा रहा है, बट आपके अच्छे के लिए कुछ नहीं किया जा रहा है, ये ध्यान रखिएगा हमेशा। तो आपके लिए नहीं किया जा रहा है, ये सिस्टम चलने के लिए किया जा रहा है। आ, उसके बाद और कुछ न्यूज़ फ्लोज, बड़े न्यूज़ फ्लोज में तो थे नहीं। ये जो नायडू जी का न्यूज़ सुनने में आया, मेरे हिसाब से देखिए कहीं भी कहीं किसी पॉपुलर न्यूज़ चैनल ने तो कुछ नहीं बताया, तो नहीं बताया तो हमको क्या ही दिमाग लगाना, कुछ आए वैसा तो उससे दिमाग लगाएंगे। क्योंकि अब क्या है, नायडू जी कुछ सपोर्ट करे नहीं करे, अब हम क्या कर सकते हैं उसमें। हमारा मार्केट तो देखिए जो चला रहा है उसी पे इतने क्वेश्चंस उठ रहे हैं, तो मार्केट को फर्क नहीं पड़ता है, तो नायडू जी से क्या फर्क पड़ जाएगा।
कुछ फर्क पड़ेगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अच्छा, एन वन एन टू में तो ये भी आते हैं ना, अच्छा हाँ इनको भी तो खुश रखना जरूरी है, शायद जीएसटी इन्हीं के लिए बढ़ रहा है क्या, अच्छा अच्छा बढ़ा देते हैं, बढ़ा देते हैं, तुम्हारा स्पेशल स्टेटस दे देंगे ये स्टेट को, तुम कुछ खा पी लेना उसमें से, बस ठीक है वही चलेगा। तो अभी तो यही है, और कुछ आई डोंट थिंक सो कोई मेजर न्यूज़ बचा। आ, कोई मेजर न्यूज़ और तो कुछ बचा नहीं है। नायडू जी का भी न्यूज़ हो गया। हाँ, मणिपुर में फिर से अनरेस्ट चालू हुआ है, पूरे साल इंडिया को फर्क पड़ा नहीं उससे, इंडिया को सबसे ज़्यादा फर्क पड़ा है लास्ट कुछ दिनों में तो कोलकाता इंसिडेंट के ऊपर पड़ा है, बाकी सेम इंसिडेंट पूरे इंडिया भर में हो रहा है, उससे किसी को फर्क नहीं पड़ता। तो ये चीज़ तो है, अब क्या कर सकते हैं। तो कोलकाता इंसिडेंट पे होपफुली कुछ अच्छा एक्शन हो एंड जो भी कल्प्रिट है उनको जल्दी से जल्दी सज़ा दिया जाए। मैं तो कहता हूँ कि उनको आ, क्या नाम है इसका, विक्टोरिया हाउस के सामने खड़ा करके गोली मार देना चाहिए। अब जो लोग कैलकाटा में रहते हैं वो जानते हैं कि विक्टोरिया हाउस क्या है। विक्टोरिया मेमोरियल नहीं, विक्टोरिया मेमोरियल एक साइट सीइंग प्लेस है। Victoria House is properly located at Esplanade crossing, जिसको धर्मतला क्रॉसिंग हम लोग बोलते हैं, जो सीएससी का हेडक्वार्टर्स भी है बेसिकली विक्टोरिया हाउस। सारे पब्लिक मीटिंग रैली वगैरह उधर से ही होती है, वहीं पे खड़ा करके गोली मार दो ये लोग। सबसे अच्छा इस मैटर को हैंडल करने का यही तरीका है। लेकिन वो उसके लिए पहले कल्प्रिट को पकड़ना पड़ेगा आपको। कल्प्रिट पकड़ने में आपने पता नहीं क्या किया है क्या नहीं किया है। सीबीआई देख रहा है, सीबीआई भी देखे ही जा रहा है, देखे ही जा रहा है, कभी पॉलीग्राफ ले रहा है, कभी कुछ ले रहा है। अभी वो पीएमएलए फाइल कर रहा है वो उसके इसके ऊपर, क्या नाम है इसका, जो वहाँ का कॉलेज का प्रिंसिपल था उसके ऊपर। ठीक है करो आप, लेकिन पहले कल्प्रिट तो पकड़ के बताओ यार, कितना दिन लगाओगे कल्प्रिट पकड़ने में? नहीं पकड़ में आ रहा है तो बोलो कि एफिशिएंट नहीं है हम लोग, बट ठीक है। पुलिस ने अपना काम पल्ला झाड़ दिया, बोल दिया कि भाई हमने तो पकड़ लिया, अब अपना देख लो। ये लोग भी वही बोल रहे हैं, हमने पकड़ लिया है, अब हम बस इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, करो तो। मतलब वो बेसिकली करना किसी को कुछ नहीं है, मतलब अच्छे के लिए, क्योंकि करना होता तब तक कर चुके होते। कभी कभी इसी मामले में ना योगी जी का मॉडल ठीक लगता है कि पकड़ो सीधा एनकाउंटर करो खत्म करो झमेला। लेकिन ठीक है, कुछ मॉडल उनका गलत भी है, बट ये सब चीज़ में उनका मॉडल सही है। तो हाँ, ये मॉडल शायद यहाँ पे लगाना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन ठीक है, अगर हो जाए तो अच्छा होता। जो अच्छी चीज़ें हैं ना मैं उनके बारे में अच्छा बोलता हूँ, और जो खराब चीज़ें मैं खराब बोलता हूँ। बट प्रॉब्लम क्या है कि लोग का माइंडसेट एकदम संकीर्ण है। तो ये चीज़ हुई। और कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ तो है नहीं। ग्लोबल मार्केट्स बहुत गिर के बंद हुए। कुछ यूएस के जॉब डेटा का इफेक्ट था। मैं मेरे को ना थोड़ा ना समझ में नहीं आता इनके जॉब डेटा का मतलब क्या है। इमेजिन करो एक कंट्री है जहां जॉबलेसनेस बढ़ गया तो उसका मतलब गिरना चाहिए ना मार्केट। तो इस बार तो गिरे थे, पिछले बार वही चीज बढ़ने पे वो बोलते हैं हमारा एक्सपेक्टेशन से कम बढ़ा इसलिए हम बढ़ गए। तो सेम डेटा पे आप दो बार दो अलग तरह का रिएक्शन देते हो, बट इवेंचुअली दोनों डेटा सेम ही था।
बट एक बार आपने एक्सपेक्टेशन कम रखा था इसलिए कहा कि डेटा अच्छा आया, और एक बार आपने एक्सपेक्टेशन के बराबर रखा था तो एक डेटा खराब हो गया। लेकिन ये सब ना आपको और हमको बेवकूफ बनाने का तरीका है डेटा वगैरह के हिसाब से, रियल कहानी कुछ और है। जापान जिस एग्रेशन में है, हो सकता है फिर से एक रेट इंक्रीज वो करे। अगर जापान फिर से एक रेट इंक्रीज करता है तो जापानीज येन अगर डॉलर ट्रेड में 140 के ऊपर क्रॉस कर गया, मतलब डाउन साइड में, मतलब 140 के नीचे क्रॉस कर गया, which is a bullish Japanese yen, अगर वो हुआ तो ग्लोबल अनवाइंडिंग थोड़ी सी और बढ़ सकती है। रिस्की एसेट्स जितने हैं सब में अनवाइंडिंग आ सकती है, उसके कारण ग्लोबल मार्केट्स पे इंपैक्ट रहेगा। And we are different, we are different, we are different सुन सुन के मैं थक चुका है मेरा कान। लेकिन जब आग लगती है तो हर जगह लगती है। कहीं पे किसी का प्रॉफिटेबल पोजीशन है, ऐसे इंडिया में अगर उनका प्रॉफिटेबल पोजीशन है तो वहां से वो बुक करेंगे, पैसे निकालेंगे to furnish their yen trade. तो ये होगा। कब करता है जापानीज मार्केट अपना रेट इंक्रीज वो पता नहीं। I hope कि जिस दिन करे उस दिन वो live market में करे, कि मार्केट सीधा गैप डाउन में ना खत्म कर दे, तब फिर हमारे लिए थोड़ा बच्चा बचेगा कुछ अपॉर्चुनिटी। live market में अपॉर्चुनिटी मिलने पे क्या है ना कि हम बहुत अच्छा trading अपॉर्चुनिटी देख पाएंगे, फिर क्या होगा तब मजा आएगा। सेक्टर्स की बात करें अगर, मेरा मानना यह है कि किसी भी सेक्टर में फार्मा छोड़ के बहुत ज़्यादा बुलिश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। सब सेक्टर में कुछ ना कुछ उनके खुद के इश्यूज हैं, सारे इश्यूज धीरे धीरे आउट एंड ओपन होते जा रहे हैं। गवर्नमेंट पीएसयू स्टॉक्स आप समझ लीजिए ऑलमोस्ट इलेक्शन वाले लोग के आसपास ही सब चल रहे हैं, और आगे और उनका बुरा हाल होना है। एक दो स्टॉक स्पेसिफिक छोड़ दीजिए तो बाकी सबका हाल वही है। उसी समय से वो टॉप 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 चल रहा था। अभी क्या होके रखा है, काफ़ी सारे स्टॉक्स थोड़ा सा संभाल के रखे हैं मार्केट को, बट इवेंचुअली वो भी आज नहीं तो कल नहीं संभाल पाएंगे। तो let's see कब क्या होता है। बट स्टॉक्स में पेन ज़्यादा देखने को मिलेगा, एंड पेन आपको इंडेक्स पे शायद हो सकता है विजिबल ना दिखे, मतलब इंडेक्स पे इन द सेंस कि नंबर्स में थोड़ा सा वो गिरता हुआ दिख जाएगा, बट बहुत ज़्यादा इंडेक्स टूटे ऐसा कुछ होता हुआ नहीं दिख रहा। दो तीन परसेंट टूट भी गया यहाँ से तो मतलब क्या ही हो जाएगा। मैं तो चाहता हूँ कि भाई अठारह हज़ार पे आए मार्केट, तो वो तो आ नहीं रहा है। जब तक वो नहीं आता तब तक कुछ कर नहीं सकते। लेकिन आइडियली मेरे हिसाब से करंट मार्केट फेयर वैल्यूएशन अगर हमको निकालना हो तो हमको अठारह हज़ार ही निकालना चाहिए मार्केट का। बट ठीक है, वहाँ तक जाने पे तो आधे इन्वेस्टर स्वाहा हो जाएंगे। एंड ये शो किया मार्केट ने फ्राइडे को कि दस मिनट भी नहीं लगता है बुल्स को मार्केट से भगाने में, उसके बाद फिर बुल्स वापस नहीं आते।
एंड उसके बाद बुल्स तब वापस आते हैं जब बियर्स अपना ट्रेड छोड़ते हैं, ये हो गया मेरा, तब बुल्स वापस आते हैं। ठीक है, आते हैं लेवल्स पे। 24,820, 24,820 के नीचे मार्केट अगर टिकता है, 24,700 फर्स्ट लेवल, 24,600 सेकंड लेवल, जो कि आपका 100 डेमा है, सॉरी 50, मतलब 50 डेमा है आपका, वहां मार्केट अप्रोच करने की कोशिश कर सकता है। अपसाइड में क्या लेवल ध्यान रखना है? अपसाइड में 24,900 का लेवल, जब तक इसके ऊपर मार्केट नहीं निकलता है बुलिश व्यू मतलब आइएगा। 24,900 के ऊपर निकला तो कुछ शॉर्ट कवरिंग में मार्केट 25,000 तक जाने की कोशिश कर सकता है। बैंक निफ्टी में आते हैं 50,500 का लेवल, मार्केट ने अगर 50,500 का लेवल तोड़ दिया ना तो इन द मनी पे काफी पुट राइटर्स बैठे हुए हैं, फंसे हुए हैं बेचारे, वो चाहते हैं कि गैप अप हो लेकिन होता हुआ नहीं दिख रहा। 50,500 के नीचे 50,300, 50,100 तक तो इजी मूव है। 50,000 का लेवल मार्केट अगर तोड़ा ना तो 48,900 तक का बड़ा डोर ओपन हो जाएगा। वो कब आएगा किसी को नहीं पता, बट आ जाएगा। अपसाइड का क्या लेवल ध्यान रखना है? 50,650, इसके ऊपर निकलेगा तो मार्केट बुलिश व्यू लेने की कोशिश कर सकता है, देख लीजिएगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो समझ लीजिएगा उसको। मिड कैप में क्या लेवल ध्यान रखना है? 13,060 टूटा तो 13,000 फर्स्ट लेवल, 12,960 सेकंड लेवल, ये देखने को मिल सकता है। 12,960 भी तोड़ दिया ना तो फिर 12,800 तक की जर्नी स्टार्ट कर देगा वो एक दो दिन के लिए। अपसाइड में 13,100 का लेवल ध्यान रखना है, इसके ऊपर निकलेगा तो बुलिश व्यू आपको देखने को मिल सकता है। बैंक की भी एक्सपायरी रहेगी तो 57,200 का लेवल ध्यान रखिएगा, इसके नीचे टूटा तो 56,800 तक फर्स्ट मूव, 56,800 भी टूटेगा तब रियल फॉल चालू होगा, उसके पहले नहीं। अपसाइड में क्या ध्यान रखना है? 57,350 का लेवल, 57,350 के ऊपर मार्केट निकलता है तो बुलिश व्यू आ सकता है, उसके लिए ध्यान रखिएगा। Gold, silver and other asset classes में मुझे बहुत ज़्यादा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है इस वीक साइडवेज टू नेगेटिव या साइडवेज टू साइडवेज ही मान के चलिए। क्रूड हो सकता है डिपेंडिंग कि मिडिल ईस्ट से क्या न्यूज़ आता है उसके ऊपर रिएक्ट करें, बट वो अगर कुछ नहीं सिग्निफिकेंट आता है तो सारे कमोडिटीज मेरे को साइडवेज का ही दिमाग लग रहा है, या कुछ बहुत खराब कुछ हुआ, कहीं रिसेशन वगैरह का न्यूज़ फिर से चालू हुआ तो गोल्ड शूट करेगा, नहीं तो और कुछ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है मेरे को। इनफैक्ट जो नवंबर फ्यूचर्स और वो सब फ्यूचर्स जो मतलब डेटेड फ्यूचर्स के में भी जो प्रीमियम थे ना वो सब धीरे धीरे वाइप आउट होने लग गए हैं। इसका मतलब बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं दिख रहा है वहाँ पे। होने का हो भी सकता है, एक दिन लगेगा पैटर्न चेंज होने में, बट अभी तो नहीं दिख रहा है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।